elonmusk ने Twitter को 44 बिलियन डॉलर में खरीद लिया है। मंडे 25 अप्रैल को जब ये डील हुई तो 54.2 डॉलर पर शेयर के हिसाब से 44 बिलियन डॉलर में elonmusk की तरफ से Twitter को खरीद लिया गया। अब सवाल यहाँ ये उठता है कि दूसरे भी बड़े सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है जहाँ बहुत ज्यादा ऑडियंस है और उनकी वर्थ भी बहुत ज्यादा है, लेकिन इसके बावजूद elonmusk ने Twitter को खरीदना ही क्यों जरूरी समझा। लेकिन इससे पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर दें। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं आपका होस्ट और दोस्त अजीज रहमान। elonmusk ने रातों रात ही Twitter को खरीदने का फैसला नहीं किया। इससे पहले इसने Twitter के 9% शेयर खरीदे, जिसकी वजह से ये Twitter के सबसे बड़े शेयर होल्डर बन गए। अगर आप किसी भी कंपनी के सबसे बड़े शेयर होल्डर हैं तो इसका मतलब है आप बोर्ड ऑफ डायरेक्टर टीम का हिस्सा हैं और कंपनी के कोई भी बड़े फैसले में आपकी राय जरूरी होगी। और इसीलिए elonmusk ने 9% Twitter के शेयर खरीदे ताकि वो Twitter में कुछ अपने हिसाब से चेंजिंग कर सके और Twitter की बाउंड्रीज को कम कर सके। लेकिन दूसरे स्टेक होल्डर्स की वजह से elonmusk ये फैसला नहीं कर सकते थे, इसलिए elonmusk ने Twitter को खरीदने का फैसला किया। elonmusk के मुताबिक Twitter एक सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है जहां पर हर शख्स को अपनी फ्रीडम ऑफ स्पीच का हक है, लेकिन Twitter की कुछ अपनी बाउंड्रीज और रूल्स एंड रेगुलेशंस है। अगर आप उनको फॉलो नहीं करेंगे तो चाहे आप जितनी बड़ी सेलिब्रिटी हो, आपका अकाउंट सस्पेंड हो जाएगा। जिसके एक एग्जांपल रिसेंटली डोनाल्ड ट्रंप का Twitter की तरफ से किए जाने वाला सस्पेंड अकाउंट है। और elonmusk यही चाहता है कि Twitter अपने रूल्स एंड रेगुलेशन में कुछ तब्दीलियां करे ताकि हर शख्स को अपने फ्रीडम ऑफ स्पीच का हक मिले, और इसलिए इसने Twitter को खरीदा ताकि इसमें कुछ चेंजिंग कर सके और इस मीडिया प्लेटफॉर्म को एक रेवोल्यूशनरी बना सके। लेकिन इसकी और भी बहुत सी वजूहात हो सकती हैं, जिसमें से एक बड़ी वजह क्योंकि Twitter दूसरे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म की तरह कैजुअल नहीं, ये एक पूरा वोट ऑफ बैंक है। आपने देखा होगा अगर किसी बड़ी सेलिब्रिटीज, बिजनेसमैन या पॉलिटिशियन ने अपना पैगाम अवाम तक पहुंचाना है तो वो एक छोटा सा ट्वीट कर देता है, जिसकी वजह से ऑफिशियल तरीके से अवाम तक उनके इन्फ्लुएंसर का पैगाम पहुंच जाता है। और इसी तरह elonmusk अपना हर पॉइंट ऑफ व्यू Twitter के जरिए शेयर करता है और लोग इसकी ट्वीट को रीट्वीट करते हैं, जिसकी वजह से इसका मैसेज करोड़ों लोगों तक पहुंच जाता है। चूंकि elonmusk दुनिया के रिचेस्ट पर्सन है तो इसकी एक ट्वीट में दुनिया की मार्केट में फ्लक्चुएशन आ सकती है। अगर ये किसी कंपनी में इन्वेस्ट करने का कहें तो उसके शेयर बढ़ सकते हैं और अगर किसी कंपनी से ये अपनी इन्वेस्टमेंट निकालें तो उसके शेयर गिर भी सकते हैं। इसके एक एग्जांपल, जब elonmusk ने डोजी कॉइन की ट्रांजैक्शन के बारे में एक छोटी सी ट्वीट की तो डोजी कॉइन के रेट 30 टू 50% बढ़ गए। इसलिए elonmusk twitter को सिर्फ as a social media platform use नहीं करता, ये इसे एज अ marketing टूल भी यूज कर रहा है। इसलिए Twitter को खरीदने के बाद elonmusk इसे अपने बिजनेसेस और दूसरी कंपनीज के लिए as a marketing tool use कर सकता है। और ये वो कुछ रीजन थे जिसकी वजह से elonmusk ने Twitter को 44 बिलियन डॉलर में खरीदा। आई होप कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक करें और हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। एक और बिजनेस और बिजनेस रिलेटेड वीडियो के साथ आपसे फिर मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज़।